तो दोस्तों अभी हम आपको मग प्रिंट करके आपको दिखाने वाले हैं कि किस तरीके से आपको मग करना है वैसे तो हमने कोई काफी वीडियो बनाई हुई है कि वही अन्बॉक्सिंग वीडियो है इसकी डबल स्टेशन जो मशीन है हमारी इसकी अल्रेडी हमने वीडियो ब भी का हम अब निकाले हुए है एकमक दिखाऊ अभी हम ने एक थरफ प्रिंट हम यह कर रहे हैं यह देखो एक तरफ कर रहे हैं दूसरी तरफ 예 ब्लैंक टिक है कस्टोमर की दिमांड्टी किस आम एक तरफ परिंट चणिए तो वह आपको हम करके दिखाएंगे अभी सबसे पहले तो आपको देखो प्रिंट निकालना अभी आप देख सकते हूं यह पेपर हमने हमारा है जिसको हम बोलते हैं 120Jsum का हमारा यह पेपर है देखोँ वह पे टाइमर चला धिया है ठीक है इस पेपर की बात कर रहों यह हमारा पूरा का पूरा पूरा क्विक ड्राइ सोंच कि ने करिंग क्या हुआ दिखा देता हूं ये कटिंग कर रहों है फिर आपको इस तरीकर सा म्क्астиrum लगाया हुआ हैau हमने इस बाली लीशन टेप लगाया इता किरिम ऐटर मार्क आता था की ऊपर अपर तो दूसरी तरफ जो है वो पिरिंट करना है डिए तरप यह तरह ब्सक्राइब कर दो इसमें किस तरीके से यह कंशी नाइब्सक्राइब कर सकते हैं लेफ्ट में लिखा हुआ है लेफ्ट का और राइट का ठीक है और आपका यह टाइम हमने टाइमिंग क्या नम्हें टाइमर रखा है 90 साइड ना 90 सेडिन हमने रखा हुआ इसमें और टेंपरेचर रखा है यह थंडा होता है तो इसमें क्या होता है आप के दिखा थो गिठार के कि लिए अधला करे का ढρι अब दिखा था है थे लिए अदेखिए है इस तरीके से आप कःए कमप्लीट हुग गया और देख सकते हैं printing का क्वालिटी काफी अच्छा है हमने जो इसमें मग की क्वालिटी अच्छी इस्तेमाल करी है और आपका पेपर भी सब्लीमेशन पेपर जो हमारा 300 रुपए का वह इसका है अभी इसमें क्या होता है जब आप मग डालते हो तो मग डालते हो तो इसका जो देखे 350 हम क्या होता है तो मग ठंडा होता है और यह क्लैंप होती है गरम जब गरम के अदर फ़़ट धंडा जाता है तो जो च्यूंट ऑपर तो इसी वजए अब ये क्या होगा 350 पे तक बढ़ता रहेगा 350 तक जब आपका ये temperature बढ़ता रहेगा तब ये 350 पहुंचने का बाद इसका जो countdown है जो 90 seconds हमने इसमें फीड किया हुआ है वो हमारा कमोना स्टार्ट हो जाएगा अभी मैं आपको देखिए मग भी दिखा रहता हूं कि मग के प् मग रखोगे तो आपका क्या होगा temperature जो है वो decrease होगा definitely ठीक है अभी ये मग है अभी ये temperature इसका increase हो रहा है यह आपको करके दिखाऊंगा इसमें आप कोई सावी मग उठा लोगे ना यहां से आप यहां पे देखिए आपका ये वाला मग है जैसे magic मग इसमें भी सेम प्रोस तो मग आपको इसा भी लेना temperature आपका decrease होगेगा process भी नियरली सभी का सेम होता है पैच मग में थोटा सा size का difference रहता है कि size आपको अलग-अलग लेना पड़ता है बस इतना सही फर्क रहता है बाकि कोई ज्यादा खास फर्क रहता नहीं है बाकि आपका fruit beer mugs वगरा होते हैं प्रिंटिंग के लिए तो आप अच्छे कस्टुमर आपको quality का product देना तो आप पेपर के स्थमाल अच्छा कर सकते हैं हमारे जो हमारे paper है काफी है 300-300 रुपे के जो हमारे paper आते उन चे कर सकते हो बाकि में इसका जब कांट-डान च्टार्ट होगा तब मैं आपको इसका टाइमर पहुंचने वाला है 349 हो गया 348 इसका हो गया दोनों मेटर का ठीक है अब आपको क्या करना है इसमें जो टाइमिंग का बटन है ये वाला इसको आपको क्लिक करना है और यहां पर आप देख सकते हैं इसका काउंटडाउन शुरू हो गया तो वह कम होना स्टार आप तैंसे चार मिनटmind होने है इसका मतलब यह कि 90 साइड़ सिर्फ काॉंटडाउण चले मंग तो हमने इसमें पहले ही रख जाया थे IP तो तक्रीबन तक्रीबन मान के चलो आप 300 से 400 सेकिंड के करीब मेरे ख्याल से लग जाता है एक मख को प्रिंट होने के लिए अगर वह सिरामिक का है तो वह आप अभी मापको दिखाऊंगा भी कि किस तरीके से आपका प्रिंट होता है पूरा का पूरा ठीक है मख के ओड़ र इसको मैं हटा देता हूं कि यह देखो दो तिन तरीके के पेपर हम बेसिकली सेल करते हैं डिपन्ड करता है लोगों के ऊपर अगर वह क्वालेटी मांगते हैं तो उनको 300 रुपर लेना चाहिए और अगर लोग क्वालेटी नहीं मांगते तो 100 रुपर वाले पेपर भी जा जीरो जीरो हो गया अब आपको क्या करना है यहां से इस वोटन को क्लिक करना है और मक को निकालना है लीवर को उपर करना है मक को भार निकाल देना है ठीक है और यहां पर रखना है इसको इस वाले को भी निकाल लेता हूं मैं यह रखते हैं दोनों के दोनों में नहीं है ठ च्रिंत कर सकते हैं लिँके सबस्स SP अप very करते हैं तो आपको जब भी मगा करते हो तो ठैब lutin करते हो किशी करिये कर लाम होता इधर कर एरिया जो होता है पूरा का पूरा गरम होता है तो आपको क्या सा कमफर्टेबल वीडियो बनाए ताकि आप लोगों कि समझ में प्रैक्टिकली